नमस्कार, फल्मी बीट में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ कृतिका चर्चा में है क्यारा अडवानी का परल वाइट बैग कीमर जान कर रह जाएंगे आप भी हैरान कबीर सिंग से रातो रात पहचान बनाने वाली अक्ट्रिस क्यारा अडवानी ने 31 जुलाई 2019 को अपना 27 वा जनम दिन मनाया है अपने बर्दे के मौके पर क्यारा परल वाइट आउट फिट में नजर आई थी क्यारा के बर्दे लुक में सबसे जादा ध्यान उनके वाइट बेल्ट बैग ने अपनी और खीजा था बता दे कि क्यारा के इस वाइट बैग की कीमत 5000 डॉलर है यानि की 393,707 रुपे है क्यारा की बात करें तो फिल्म कबीर सिंग ने क्यारा के करियर को एक नई उडान दी है वॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने कई बड़ी फिल्मों के रिकॉर्डों को तोड़ दिया है क्यारा आफ फिल्म गुड नियूज में नजर आएंगी इस फिल्म में क्यारा के साथ अक्षे कुमार, दिलजी, दोसांज और करीना कपूर खान लीड रोल में दिखाई देंगे। इस फिल्म को राज महता डारेक्ट कर रहे हैं। ये फिल्म 27 नवंबर 2019 को रुलीज होगी। इसके लावा क्यारा फिल्म लक्षमी बॉम में भी अक्षे के साथ नजर आनेवाली हैं। इस फिल्म को राघवर लौरेंस डारेक्ट करेंगे। लक्षमी बॉम तमिल फिल्म कंचना की रिमेक है। फल में अक्षे कुमार ट्रांसेंडर भूत के रूप में दिखाई देंगे वही दूसरी तरफ क्यारा अजवानी के लव की चर्चा होती रहती है उनका नाम फिशले दनों से सधार्थ मलोतरा के साथ जोड़ा जा रहा है या तकि जब क्यारा ने अपने बर्दे की पार्टी क के कट करने के बाद क्यारा सेधार्थ की गारी में बैठ कर कई ही निकल गई और वैसे भी जब-जब मिलता है सधार्थ और को एक दूसरे के साथ वक्ग बिताने का मौका हाथ से जाने नहीं देते और तो और दर्चकों को इन दोनों की जोड़ी भी काफी अच्छी लगती ह हलाकि अब तक इस बारे में क्यारा और सधार्थ ने कभी भी ऑफिशली कुछ भी अनाउंस नहीं किया है लेकिन कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि इन दोनों के बीच में बेहत अच्छी बॉंडिंग है मेराल इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा